अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ फिटवाट होंगे, मज़े में होंगे। मैं आपका होस्ट मोहम्मद rashid, आज एक नई वीडियो के साथ। रिसेंटली एक भाई ने सवाल पूछा था कि सर मेरे पौधे जो है ना वो vegetative growth की तरफ चले गए हैं। तोरी लगाई हुई थी भाई ने और उनके जो पौधे हैं वो vegetative growth की तरफ चले गए थे। सिर्फ पौधे बन रहे थे और वो फूलों पे नहीं आ रहे थे। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इसके पीछे क्या reasons हैं, हम इसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो वीडियो के साथ जुड़े रहें। आज की अच्छी बात, ज़िंदगी में ये ज़िंदगी बहुत छोटी है और आपके और मेरे अमल पता नहीं हमें आखिरत में हमारे कितने काम आते हैं, हमें नहीं पता। तो अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसा कर जाएं कि जो आपके लिए, आपके पीछे भी, आपके पीछे कुछ ना कुछ बनता रहे, आता रहे। कहीं जाएं किसी मस्जिद में, बनती हुई मस्जिद में कुछ हिस्सा बना लें, कुछ हिस्सा डालें इसमें, मदरसा कोई बन रहा है उसमें कुछ हिस्सा बन डाल लें, या कहीं भी आ, किसी वेलफेयर में जो यतीमों के लिए है उसमें कुछ हिस्सा डाल लें। तो ये आपके लिए आखिरत के, आपके मरने के बाद भी आपके लिए कुछ ना कुछ बनाता जाएगा और और हमारे लिए शायद क़यामत के दिन कुछ आमदन का ज़रिया बन जाए। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो के साथ जुड़े रहें। सेम रिक्वेस्ट है सब भाइयों के साथ कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने नहीं सब्सक्राइब किया हुआ, और अगर सब्सक्राइब किया हुआ है तो प्लीज़ लाइक लाजमी किया करें और कमेंट किया करें। अगर कोई बात अच्छी लगती है तो उस पर कमेंट किया करें, नहीं तो अगर आपके जहन में कोई सवाल है तो उस पर उसमें कमेंट करें, इंशाल्लाह उस पर वीडियो बनाएंगे। वीडियो के साथ जुड़े रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Vegetative growth या जिसे कहते हैं कि हमारे पौधे सब्ज़ी की तरफ क्यों चले जाते हैं, इसके पीछे काफ़ी reasons मौजूद हैं। अगर देखी जाए, देखें तो साइंटिस्ट कहते हैं कि जो प्लांट के अंदर जो छः फैक्टर्स हैं, लाइट, वाटर मतलब रोशनी, पानी, दर्जा हरारत या नमी जिसे कहते हैं, और वेंटिलेशन जैसे हवा का निज़ाम, और इसके अलावा खुराक और सॉइल, ये जो छः चीज़ें हैं, ये फैक्टर हैं जिसके ऊपर प्लांट सारा चलता है। इसमें कोई भी डिस्टर्ब हो जाए, कोई भी डिस्टर्ब हो जाए तो पौधा vegetative growth की तरफ चला जाता है। कभी-कभी वो फिर सिर्फ फ्लावर्स निकालना शुरू कर देता है। ये इसका रिस्पॉन्स है, उसे कोई मसला है।
ज़्यादातर पौधे जो है ना जब vegetative growth की की तरफ जाते हैं तो उसको उसके नीचे जो मेन रीज़न ज़्यादातर होती है उसमें जब नमी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है या आप जो है ना ऐसा होता है कि समटाइम्स अचानक से जो है ना मौसम का तब तब्दीली आ जाती है तो कोई स्ट्रेस सडन क्रिएट हो जाती है, या आप बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन का इस्तेमाल कर लेते हैं, आप यूरिया का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कर लेते हैं, तो उसकी वजह से भी पौधे जो है ना vegetative growth की तरफ चले जाते हैं। जिस टाइम उसने फ्लावर पकड़ने होते हैं वो फ्लावर छोड़ देता है और उसको जो कंडीशंस मिलती हैं वो उसमें रन कर जाता है vegetative growth की तरफ। तो पौधे को ऐसे हालत में हमें क्या करना चाहिए? अगर ऐसा कोई मसला आ जाता है आपके पास तो हमें कौन से इकदामात करने चाहिए? मार्केट में बहुत सारे लोग बहुत सारे इकदामात करते हैं। आ, कोई जिब्रालिक एसिड का इस्तेमाल करता है कि उसको रोक दे, कोई फाइटो फिक्स का इस्तेमाल करने को कह रहा है कि आप इसको इस्तेमाल कर लें। तो क्या हमें ये इस्तेमाल करने चाहिए कि नहीं चाहिए, ये भी एक सवाल उठता है। देखिए, जो फाइटोफैट फिक्स का जो जो प्रोडक्ट है, जिसे जिसमें मेरा ख्याल एक एसिड है, उसकी वजह से होता क्या है कि आपका पौधा जो है ना सडन रुक जाता है और वो फूल निकालना शुरू कर देता है। ये हम उस कंडीशंस में ज़्यादातर देते हैं जब आपका पौधा ख़त्म होने की तरफ जा रहा होता है और सडन आपने बहुत सारी फ्रूट उससे वेजिटे जो पिकिंग्स है वो लेनी होती है और वो आप लेके उसको ख़त्म करना चाहते हो, तो उस कंडीशन में आप इसको फाइटोफिक्स को इस्तेमाल करें। बाकी मैं नहीं सजेस्ट करता कि आप उसको इस्तेमाल करें। यूरिया का इस्तेमाल कम से कम करें। जब आपके पौधे फ्लावर्स बना रहे होते हैं उस वक्त आप यूरिया का इस्तेमाल कम से कम किया करें। फूल बनाने के लिए पौधे के अंदर फास्फोरस की ज़रूरत होती है, आप उसे फास्फोरस दें। यूरिया का उस वक्त जितना कम करेंगे उतना आपके लिए बेहतर होगी। यूरिया ना हो तो बहुत बेहतर है। मार्केट में बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट अवेलेबल हैं जिसमें फास्फोरस और पोटाश की मिकदार अवेलेबल होती है। अगर आपके पास सिर्फ भी फास्फोरस आपको मिल जाती है किसी प्रोडक्ट के अंदर तो उसका इस्तेमाल करें, वो भी पौधे को vegetative growth से फ्लावरिंग की तरफ लेके जाता है। क्योंकि जो ब्लॉसम है, जितना भी फूल निकल जो निकालने का निज़ाम है, सिस्टम है पौधे के अंदर, वो फास्फोरस से इन्हेंस होता है। अगर आपने आपको फूल चाहिए ज़्यादा और आप चाहते हैं कि आपका पौधा ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट बनाए, ज़्यादा से ज़्यादा पिकिंग सेटिंग्स, फ्रूट सेटिंग अच्छी हो उसकी, उसको फास्फोरस की मिकदार को बढ़ाएं उसके अंदर। और भी बहुत सारे केमिकल्स आप दे सकते हैं जिसमें कोशिश करें कि नाइट्रोजन के इस्तेमाल को कम से कम इस्तेमाल करें, तो आपका पौधा फिर ये चीज़, ये रिस्पॉन्स नहीं करेगा। बाकी इंटरनेशनल बाहर ममालिक में कुछ ऐसे केमिकल्स मौजूद हैं जो इस्तेमाल किए जाते हैं, स्पेशली जब पौधा vegetative growth की तरफ मूव कर जाता है अचानक से, तो उसके अंदर फिर वो क्या करते हैं कि उसके लिए ऐसे केमिकल्स मार्केट में मौजूद हैं, बाहर पाकिस्तान में नहीं है मौजूद। अगर कोई बाहर से मंगवा सकता है या कोई बाहर का बंदा भाई देख रहा है तो वो इस्तेमाल कर सकता है। इसमें एक प्रोडक्ट है जिसका नाम केमिकल का नाम है प्रो हेक्साडीन के नाम से है, प्रो हेक्साडीन कैल्शियम के नाम से है। ये प्रो हेक्साडीन कैल्शियम जो है ना, ये सत्ताईस अशारिया पाँच फ़ीसद की रेशो से जो है ना इस्तेमाल होती है। मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स हैं जिसमें दो प्रोडक्ट के नाम बड़े मशहूर हैं, एक काडू के नाम से और मेरे ख्याल एक दूसरे का नाम मुझे इस वक्त ध्यान में नहीं आ रहा, अक्यूटी के नाम से एक प्रोडक्ट है और एक है कोडस के नाम से है। मैं तस्वीरें लगा दूंगा, आप देख लीजिएगा। ये प्रोडक्ट अगर आपको कहीं मिलते हैं, इसका केमिकल इंग्रेडिएंट का नाम तो मैंने आपको बता दिया, प्रोहेक्साडाइन कैल्शियम के नाम से सत्ताईस अशारिया पाँच फ़ीसद के से ये प्रोडक्ट केमिकल इसके अंदर मौजूद होता है। ये क्या करता है कि ये vegetative growth को स्टॉप कर देता है, रोक देता है, पौधे के अंदर नए शूट्स नहीं बनते और फिर पौधा ऑटोमेटिकली फ्रूटिंग की तरफ, फ्लावरिंग की तरफ आ जाता है। पाकिस्तान में एक और अमल भी किया जाता है, लोग लोकल फार्मर्स इसे करते हैं, वो शूट्स काट देते हैं, जो नेक्स्ट न्यू शूट्स निकलते हैं, जो नई शाखें निकलती हैं, उनके सिरे काट देते हैं तो पौधा तब भी सप्रेस होके फ्लावरिंग की तरफ चला जाता है। ये भी एक अच्छा अमल है। जो इस केमिकल का जो रिएक्शन है वो भी सेम तकरीबन इसी तरह का ही है। ये भी एक नई शूट्स की को स्टॉप कर देता है और पौधे को एनहांस करता है। और जब आप ख़ुद काटते हैं तो उसमें कुछ नुकसानात होते हैं, पौधा ज़ख्मी हो जाता है, फंगस का अटैक हो सकते हैं और बड़े मसाइल हो सकते हैं। कुछ गलत तरीके से कट जाएँ तब भी पौधा बहुत मुश्किल मुश्किल हालात में चला जाता है। या कुछ ऐसे पौधे हैं जिसमें आप अगर शूट्स काट दें तो आपकी प्रोडक्शन पे भी बड़ा फ़र्क पड़ जाता है। इसलिए ये चीज़ एक्सपर्टीज़ रखती हो तभी कीजिए, अगर आपकी आपके साथ कोई ऐसा मसला आया इससे पहले तभी कीजिएगा। स्पेशली जो बेलदार पौधे होते हैं उसमें ये अमल बहुत अच्छा होता है और जो बेलदार नहीं होते उसमें आप फिर ये चीज़ नहीं कर सकते। तो ये कुछ चीज़ें थी, आप कोशिश करें। जो मेन है यही है कि आपकी पानी की निज़ाम सेट सेट होना चाहिए। आप पानी पानी में जब भी मसाइल क्रिएट करेंगे, पानी पानी पौधे को ज़रूरत होगी आप नहीं देंगे या एक्सेसिव बहुत ज़्यादा पानी दे देंगे तब ये मसाइल आपको आएंगे। या फर्टिलाइज़र का में आप ज़्यादा यूरिया का इस्तेमाल कर रहे हैं तब आपको ये मसला आएगा। या आपके पौधे पे कोई किसी किस्म का स्ट्रेस है तो कोशिश करें कि स्ट्रेस के लिए अच्छे अमाइनो एसिड के ग्रुप्स मिलते हैं वो इस्तेमाल करें। साथ में ये प्रूनिंग अगर कर सकते हैं वो कर लें। अगर आपको ये केमिकल्स अवेलेबल होते हैं उसका इस्तेमाल कर लें और फास्फोरस का इस्तेमाल करें उस वक्त, तो इंशाल्लाह आपके पौधे vegetative growth रोक देंगे और फ्लावर की तरफ चले जाएंगे।
इंशाल्लाह एक और वीडियो सोनी बनाऊंगा। और कभी कभी पौधे जो है ना बहुत ज़्यादा फ्लावर्स निकालते हैं, ये भी एक सवाल आता है। जब आप पौधा बहुत ज़्यादा फ्लावर्स निकालते हैं तो वो क्या रीज़न होती है? अगर टाइम मिले तो इंशाल्लाह इसके ऊपर भी एक अच्छी वीडियो बनाऊंगा। वैसे ये मैं रीज़न इसके पीछे बता देता हूँ। समटाइम्स पौधा जब स्ट्रेस में होता है तो वो बहुत ज़्यादा मेल फ्लावर्स निकालता है। आपको लग रहा होता है कि आपके पौधे के अंदर बहुत ज़्यादा फ्लावर्स हैं और ये फीमेल, ये बहुत ज़्यादा फ्रूट बनाएगा, लेकिन वो एक्चुअल में जब वो बहुत ज़्यादा फ्लावर्स निकाल रहा होता है वो उसके पीछे वो स्ट्रेस होता है जिसमें वो मेल फ्लावर्स निकालता है जिसके साथ फ्रूट नहीं लगता। तो ये भी एक पौधे का रिस्पॉन्स होता है जब उसे कोई स्ट्रेस का मसला होता है। इंशाल्लाह इस वीडियो से आपका कुछ ना कुछ गुजारा हुआ होगा। अगर आपको फ़ायदा हुआ और कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन या नई बात आपको जानने में मिली हो तो प्लीज़ लाइक लाजमी कीजिए और कोशिश करें अपने भाइयों के साथ इसको शेयर करें ताकि दूसरे भाइयों तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँचे और उनको भी फ़ायदा हो। तो हमें याद रखिए, इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए अस्सलाम।